नमस्ते प्यारे बच्चों, मैं हूँ विवेकता पढ़िया, आपका फिदिक्स टीचर और बच्चों, आज हम लोग करने जा रहे हैं ओम स्लो का एक्सपरिमेंट यानि एक्सपरिमेंट इतने इंपोर्टेंट होते हैं, एक्सपरिमेंट के त्रू जब हम theory को सीखते हैं, तो यह long lasting होती है हमारी memory में, हमेशा हमें याद रहता है तो बच्चों, शुरू करते हैं, ओम स्लो के एक्सपरिमेंट से, हर एक्सपरिमेंट में एक objective होता है हमें पता होना ची हमें करना क्या है, तो बच्चों इस एक्सपरिमेंट का जो object है, आपको जो है resistivity निकालनी है दो या तीन तार resistance wire आपको दिये जाएंगे, कैसा दिखता है resistance wire, मैं एक तो आपको यहाँ दिखाता हूँ तो resistance wire जो है, alloy constantin, manganin या फिर eureka भी कहते हैं हम constantin को और nichrome का इन तीनों alloy के नाम आपको याद रखने, इन में से किसी एक का बना होता है तो अगर आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में, यह एक resistance wire है, जिसमें हमने connecting pins लगा दी, बनाना pins इसको कहते है तो बचों, यह resistance wire जिसमें इतनी चमक आपको दिखाई दे रही है, तो यह जो है resistance wire यह naikrome का बना है और nickel के कारण इसमें इतनी चमक आ रही है और अगर simultaneously हम बात करें, तो एक और device मेरे पास यहीं पर रखा हुआ है, real state जिसकी बात में करने वाला हूँ और इसमें आप देख रहे है काले से रंग का तार है, तो बचों यह जो काला रंग है, यह manganese की वज़े से है, यह manganese का alloy है, यह black color का जो wire है तो यह manganese का बना हुआ है, manganese का alloy, manganin, तो यह नाम तीन आपको याद रखने थे, दूसरा हमको चाहिए voltmeter, जब हम कोई भी experiment करते हैं, तो कुछ apparatus हमारे काम आते हैं, तो उसमें main था resistance wire, second है हमारे पास voltmeter, हम उस wire के across अगर potential difference नापना चाहते हैं, potential difference क्यों आपना है, ohms law क अगर आपको verify करना है, approve करना है, तो आपको V और I graph खीच कर दिखाना होगा, और उस graph में V I graph straight line आना चाहिए, obviously, so voltmeter है, हमारे पास बच्चों voltmeter की range आप देख सकते हैं, 0 to 3 volt, तो 3 volt range का voltmeter क्यों चुना हमने, because हमारी जो power supply है, वो 2 cell हमने लिए 1.5 volt का एक cell है, दौनों को series म जोड़ा है, इसलिए 3 volt, हमारे पास है millimeter, milliampere range में वो नापता है, 0 to 500 milliampere ये नाप सकता है, तो जो current दे रहे हैं ये वाले cell, ये 500 milliampere तक की current देते हैं, इसलिए ये suitable range है, जो हमने चुनी है, इस experiment के लिए, next, real state की बात करेंगे बच्चों, तो real state को ध्यान से आप देख ले terminal, दो terminal नीचे जुड़ेवे हैं, इसका जो construction है, बहुत ही simple है, manganine का wire का एक सिरा यहां जुड़ा हुए नीचे, फिर उसे गोल-गोल घुमा दिया गया है, plaster of Paris के cylinder पर और दूसरा है इंड इदर जुड़ा हुए, उपर इसको हम बोलते हैं sliding jockey, जैसे घोड सवार को jockey बो यहां पर diagram में की हमने connection मनाया red नीचे terminal A और उपर black terminal B के बीच में, ऐसा करने से हम इसका इसका इस्तमाल variable resistance की तरह कर पाते हैं, फिर next अगर हम मैं बात करू, current का जो flow है, वो हमने दिखाया इसमें, jockey के through current का flow, यानि positive इदर से current आई और इदर से गई, negative से, जैसा कि आप जा काम कैसे करता है, हम इस diagram से थोड़ से समझ सकते हैं, आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से ये wire के through current flow हो रहे हैं, और finally terminal B से निकला, अगला जो device हम यूज करने जा रहे हैं, वो cell है, 1.5 volt के 2 cell हम यूज कर रहे हैं, pencil cell भी आप यूज कर सकते हैं, medium size भी और मोटे वाले cell भी आप यूज कर सकते हैं, triple A battery भी हम यूज कर सकते हैं, next cell holder, उस cell को hold करने के लिए, तो यहां से हमें output मिल जाएगा, यानि यह हमारा power source हो गया, next plug key है, switch on off करने के लिए, तो plug key इस तरह की दिखती है, जिसमें दो metal के contact आप देख रहे हैं, जब हम बीच में plug लगा देते हैं, तो circuit complete हो जाता है, तो plug key के थुरू हम circuit complete करते हैं, और plug हटा देंगे, तो circuit discontinuous हो जाएगा, next meter scale, क्योंकि हमें जो resistance wire दिये गए हैं, उनकी lambine आप नहीं है, तो lambine आपने के लिए हम plastic या metal का meter scale यूज कर सकते हैं, in general वहां lab में meter bridge available होता है, तो हम उसका जो लकडी का skill उस ये screw gauge, 11 class में आपको पढ़ाया जाता है, error analysis में, तो screw gauge की मदस से हम wire का gauge, यानि wire का diameter निकाल सकते हैं, और उसकी जरुद क्यों है, उसका area of cross section निकालने के लिए जिससे की resistivity निकाल पाएं, तो screw gauge इस तरह का दिखेगा, next connecting wires है, तो copper के wire होते हैं बच्चों, उनके उपर दागे का insulation चड़ा होता है, तो white color के wire जो आप देख रहे हैं, इनी से हमने contact यहाँ पर join किया है, सारे circuit का, यह आप देख पारे कि जोड़ा गया है, हमने इसको जोड़ा है धागे वाले जो insulation के copper के wire हैं, इन से, so connecting wires का resistance हम zero मान कर चलते हैं, इसके बाद principle की बात करें, तो ohms law जो है, इसका principle है, जो experiment हम करने जा रहे है, provided the physical condition, temperature, pressure, etc. remain same, then current flowing through a conductor is directly proportional to potential difference applied across its ends, तो V proportional I और ज्यादा सही है, अगर I proportional V लिखते पर V proportional I यहाँ पर valid होता है, reverse relation भी valid है, और जो हम constant लगाते हैं, बच्चो वो resistance है, तो given material, given wire के material का, resistance V upon I, हमको experimentally determine करना है, फिर resistivity निकालने के लिए हम यह formula इस्तमाल करने वाले है, R A by L, उसके लिए हमें diameter चाहिए, और diameter के लिए हम screw gauge use करेंगे, बच्चो और लंबा ही नापने के लिए, simple skill हमाई पास है, ohm meter में resistivity आ जाएगी, तो यह पूरी इसकी theory हो गई, circuit diagram जो, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो volt meter को हमने resistance wire के parallel में जोड़ा है, ammeter को series में जोड़ा है, real state series में, key series में, और battery से यहाँ से supply दे रहे हैं, battery 3 volt की है, यह सारे naming यहाँ पर करके आपको बता दिये, कि कौन क्या है, वैसे आप पैचान ही गए होंगे, और actual circuit में अभी आपको ह दिखा रहे हैं, यह जो setup photo आप यहाँ देख रहे हैं, वही आपका actual setup exactly यहाँ पर है, जिस पे अब experiment perform करके हम readings निकालने वाले हैं, then कैसे calculate करें least count, अब यह least count क्या होता है, बच्छो, least count फिदिक इतनी आसान है, जो नाम का मतलब है, वही है, least यानि minimum, तो minimum कितना ना पेंग दिविजन से अगर हम divide कर दें, तो हमें least count मिल जाता है, यानि हम यह जानना जाते हैं कि एक सबसे छोटा division कितना ना परहा है, तो voltmeter की अगर बात करें, यहाँ देख पा रहे हैं, 0.5 volt ना परहे हैं, 10 divisions, तो 10 division 0.5 volt ना परहे हैं, और पूरी अगर range हम लें तो 3 volt तक यह range है इसकी पूरी और दौनों ही तरीके से या तो पूरी range लेकर या फिर 10 division 0.5 दौनों तरीके से हम result निकाल सकते हैं, या तो 3 volt 60 division या 0.5 volt 10 division और उससे हमें यह result मिलता है, कि इसका least count हो गया 0.05 volt और जब हम reading लेंगे तो number of divisions में लेंगे और number of divisions को जैसे multiply करेंगे least count से, हमें voltage मे reading मिल जाएगी और इसी तरह से हम millimeter का least count निकाल सकते हैं, so observations में आपको ये details भरनी होंगी, लंबाई नापेंगे हम तारों की, तारों की लंबाई नापकर हम या observations में fill कर देंगे कि कितनी कितनी लंबाई के तार हम इस्तमाल कर रहे हैं, जिससे कि उसका, उसकी resistivity हम calculate कर सकें, यह सब आपको अपने practical book में मिलता है, जो आप file बनाते हैं, उसमें मिलती है details सारी, तो यहाँ available है, यह मेरे पास खाली observation table, जिसको हमें experiment के तुरू fill करना है, on the spot में यापे fill भी कर सकता हूं, but it will take time, तो मैं आपको एक reading निकालना बताऊंगा, और मैं यापे already एक sample chart आपको को दे रहा हूं, जैसे की reading किस तरह से आ रही है, कैसे calculate करनी है, तो बचों अब आते हैं हम इस circuit पर, इस circuit को देखो आप, मैंने जैसे plug की, on किया इसको, तो हमें अब यहाँ पर voltmeter, यह emitter है, यह voltmeter, इन दौनों में readings कुछ दिखाई दे रही है, रियो स्टेट की जॉकी को slide करके, अगर मैं इस end पर ले आता हूं, तो अभी resistance है maximum, पूरे wire का resistance, circuit में introduced हो गया है, इस पर लिखाऊ आउपर label लगा है, 100 ohm, तो 100 ohm resistance introduced हो गया है, current almost negligible है, पर जब मैं resistance 0 की तरफ ले जाता हूं, तो आप देखेंगे, यह reading बढ़ रही है, तो उसको decision का तरीका यह है, पहले तो आपको देखना है कि volt और ampere, इन में से किसको आप x-axis, किसको y-axis पर plot करने वाले है, तो हमने तेक किया कि vi graph बनाना है हमको, तो हम current को x-axis पे लेंगे और voltage को y-axis पे लेंगे, जिससे इसका graph का जो slope है, सीधे-सीधे हमें resistance की value दे देगा, तो अभी मैं देख रहा हूँ कि current में 10, 20, 30, 40, यहां total 40 divisions का deflection मुझे मिल रहा है, तो मैं 40 divisions में अगर चाहता हूँ कि मुझे कितने observation चाहिए, तीन चाहिए, चार चाहिए, उसके हिसाब से, यहां यह तो diameter की calculation है बचो, मैं जो आपको बता रहा हूँ, diameter की calculation पे अभी हम आते उससे पहले आप यह देखें, हमें चाहिए 6 observation, तो 40 divisions में 6 observation, तो 6 का table में बोलना शुरू करता हूँ, 6, 3, 18, 6, 4, 24, अभी मैं 40 तक जा सकता हूँ, तो मैं 5, 5 में को calculation आसान चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ, 5, 5 division से variation से reading ले लेता हूँ, तो 5, 5 division vary करा के मैं reading, अगर लेता ह हूँ, तो calculate करना मिले असान रहेगा, so what to do, बच्चो मैंने सबसे पहले, Rio state में jockey को इस तरह से set किया, कि इस में 5 division का deflection, अमीटर दिखा रहा है, देखते होगता आपको बिल्कुल perpendicular देखना है, और उसके लिए पीछे mirror strip दे वही है, कि needle, अगर बिल्कुल perpendicular आप देख रहे तो जो mirror strip है, apparatus में, mirror strip में needle की image आपको नहीं दिखेगी, ठीक है, so five division इज़र है, तो उधर मुझे सामने देख रहे है, two division, अब camera के angle के हिसाप से आपको थोड़ा बूर deviation दिख सकता है, मेरी position के हिसाप से, क्योंकि मैं अलग जगे खड़ा हूँ, और आपको जो दिखा रहे हम वो अलग तरह से दिखा रहे है, so five divisions के corresponding two divisions, तो मैं reading में यहाँ पर क्या भरूँगा, number of division, ammeter के reading में five, यहाँ मैं fill कर दूँगा, और यहाँ पर ammeter की reading मेरे को आईगी, मिलेगी five into इसका least count, number of division into least count, तो in ampere आ जाएगी और voltmeter की reading में यहाँ फिल कर दूँगा, two division, और मैं इसको least count से multiply करूँगा, और मुझे वोल्ट में reading मिलेगी, ऐसा मैं करूँगा, पाच-पाच division से बढ़ाता चलूँगा, यहाँ 10 division, then 15, then 20, 25 and so on, तो ऐसे बढ़ाते चलेंगे हम, तो अब देखेंगे यहाँ पर हमने ऐसा किया, यह फिल कर दिया, आपके लिए sample table, तो ampere मे reading आगे हमारे पास, वोल्ट में reading आगे और V upon I से हम उसका resistance निकाल लेंगे, resistance की value जब आप देखेंगे, तो almost same मिलेगी, कुछ जगे थोड़ा बहुत variation आ सकता है, हमें mean निकालना होता है last में, तो mean value जो हमें मिली, वो मिली 2.06 ohm, किसके लिए, किसी एक wire के लिए, जो wire हमने यहां लगाया हुआ है, इसके लिए, तो reading लेने का तरीका मैंने आपको पता है, एक reading लेकर repeat करता हूँ, यह जो circuit हमने complete किया, उसके बाद यह resistance wire लगा है, इसके across potential difference यह वोल्ट मीटर नाप रहा है, current यह अमीटर नाप रहा है, और यहां से हम reading vary करा सकते हैं, 55 division के gap पर हमने reading को vary कराया, और हमने इस तरह से एक तार के लिए resistance की value निकाल ली, ऐसे हम तार को बदल कर, यानि इसकी जगे में दूसरा तार लगाँगा, तो उसके लिए resistance की value मिल जाएगी, similar way में, तीसरा तार लगाँगा, उसके लिए resistance की value मिल जाएगी, और फिर मैं इनका diameter नाप सकता नाप कर और इसकी लंबाई scale से नाप कर, जब मैं formula में रखूंगा, तो मैं resistivity calculate कर सकता हूँ, तो यहाँ पर observation table है, diameter के लिए, ऐसे हमने wire 1 के लिए नाप पा था, वैसे wire 2 के लिए, main scale reading, circular scale division जो coincide कर रहा है, coinciding circular scale division, तो circular scale reading आगे, least count से multiply करके, total reading और mean निकाल लेते हैं, तो sample के लिए आपको fill करके बताया, diameter इसका approximately 0.54, अब वहाँ आपके lab में जो भी तार आपको दिया जाएगा, उसके इसाफ से उसका diameter आएगा, और यह second resistance wire के लिए, हमने resistance calculate कर लिया, suppose उसकी लंबाई कम थी, 1.59 हम आया, उसके और आगे चलते हैं, बाकी calculation आप यहाँ देख सकते तो यह सारी calculation है, resistance 1, R1 के लिए और R2 के लिए, और उसके बाद हम calculate करेंगे resistivity R1 के लिए और R2 के लिए, तो resistivity आप देखेंगे, material सेम है अगर, तो resistivity सेम आने वाली है, 87.5 into 10s power minus 8 ohm meter, यह resistivity है, और second के लिए भी same resistivity आएगी, जब हम graph plot करेंगे, इन observations को use करके, तो graph हमें straight deadline मिलेगा और उससे हम यह कहेंगे कि ohm slot का verification हो गया, so यह graph का जो slope है, उससे हम वापस verify कर सकते है, resistance की value को, और उसको हम result में लिखेंगे, कि R1 की value 2.06 ohm है, R2 की value, उससे resistivity की value हमने निका लिए 87.5 into 10k power minus 8 ohm meter, और इसी तरह से second unknown resistance की value और उसकी resistivity, तो हम देखेंगे resistivity सेम आएगी दौनों case में, so precautions अब देख सकते हैं, sources of error discuss कर सकते हैं, किसी भी experiment को करने के बाद, so this is all about experiment of ohm's law, तो बचों फिर मिलते हम, next video में, अगले experiment के साथ, till then, happy learning.